हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गुरुवार के दिन अपने पर्स में रखें ये चीज़, फिर हमेशा टिकेगा पर्स में पैसा। पर इससे पहले फ्रेंड्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज आपको ऐसा वास्तु टिप्स बता रहे हैं जो कम ही लोग जानते हैं। आपको ये भी बता दें कि अधिक से अधिक धन और सभी सुख सुविधाएँ पाना हर व्यक्ति की चाहत होती है और साथ ही हर कोई ये कामना करता है कि उसके पास ढेर सारा धन हो जिससे वे जो चाहें जब चाहे खरीद सके, अपनी सभी ज़रूरतों को पूरा कर सके। लेकिन काफ़ी बार मेहनत करने के बाद भी फल नहीं मिलता, जिससे काफ़ी निराशा भी होती है। हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि धन यदि हो भी तो वह हमारे पास टिकता नहीं है और दुर्भाग्य से कई बार वह समय पर भी दूर रहता है। वैसे तो जब कंगाली के काले बादल व्यक्ति के ऊपर मंडराने लगते हैं और साथ ही साथ जब घर से निकलते हैं तो हमारा पर्स भरा रहता है और शाम होते होते सारा पर्स खाली हो जाता है और कुछ बचत भी नहीं हो पाती है। एक बात और, यदि आप हिंदू शास्त्रों में थोड़ा भी विश्वास करते हैं और शास्त्रीय ज्ञान जीवन को सुधारने के काम आता है तो वहीं आपकी इस समस्या का कारण हो सकता है। माता लक्ष्मी का आपसे रुष्ट होना एक बात, और मनुष्य चाहे कितनी भी मेहनत क्यों ना करे, लेकिन जब तक माँ लक्ष्मी आपसे खुश नहीं होती तब तक बरकत नहीं होती है। आपको ये भी बता दें कि मनुष्य की इस स्थिति के पीछे कारण होता है गुरु ग्रह का कमज़ोर होना, और साथ ही साथ जीवन में हर क्षेत्र में सफलता के पीछे गुरु ग्रह की स्थिति बेहद महत्वपूर्ण मानी जाती है। और वैसे तो कुंडली में अगर गुरु मजबूत हो तो सफलता का कदम चूमना बिल्कुल तय है। फ्रेंड्स, आपको ये भी बता दें कि यही गुरु ग्रह अगर कमज़ोर हो तो तमाम मुश्किलें जीना मुहाल कर देती है और साथ ही साथ बनते हुए काम भी बिगड़ने लगते हैं। वैसे तो जब किसी काम में यश नहीं मिलता, घर में पैसे की तंगी बनी रहती है और स्वास्थ्य पर भी इसका असर दिखने लगता है। आज ए, एक ऐसा उपाय जिसको करने से गुरु ग्रह आपके अनुकूल होगा और साथ में माँ लक्ष्मी की कृपा भी आप पर बनी रहेगी। वैसे तो गुरुवार के दिन शुभ मुहूर्त में अपने नित्य कर्मों से निर्वृत्त होकर देवगुरु बृहस्पति की पूजा करें, जैसा कि आप हर गुरुवार करते हैं। पर आपको सच में ये भी है कि इसके बाद अपने पर्स में एक माँ लक्ष्मी की तस्वीर रख लें और अब माँ लक्ष्मी की तस्वीर के साथ अगर चांदी निर्मित सिक्का भी आप रख सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा। और ये भी बता दें कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की आप पर कृपा बनी रहेगी और आपके पर्स में पैसा टिकने लगेगा।
आपको ये भी बता देना चाहते हैं कि हमारे पास कुछ सुझाव आते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ हमें बताइए जिसको रखने में आसानी हो और आसानी से उपलब्ध भी हो जाए। इसलिए हमने आपके लिए ये चीज़ बहुत ही आसान से मिल जाती है फ्रेंड्स, और हर इंसान के पास मेरे ख्याल से होती है। तो आप ये उपाय करें और इसके बाद मुझे कमेंट के थ्रू बताएँ कि आपको क्या फ़ायदा हुआ है। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए हेल्थी रहें, फिट रहें, खुश रहें। Bye bye.